एक्टर के घर में लिंग बहरवी का मंदिर खास यंत्र कैलाश का पत्थर हुआ है चमतकार बहुत बहुत स्वागत आपका आपके अपने चैनल मोक्ष पर चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर दें एक्टर राजेश कुमार बीते 20 सालों से मुंबई के अपने घर में रह रहे हैं उनके घर से आरे जंगल का खूपसूरत नजारा दिखता है साथी हाली में राजेश ने अपने घर का एक एक कोना दिखाया है और उनके घर का मंदिर सबसे युनीक है उनोंने देविलिंग भैरवी का छोटा सा मंदिर बनवाया है मंदिर में यंत्र रखा है इस यंत्र को सद्गुरू जग्की वासुदेव ने प्रतिष्ठित किया है साथ ही ये मंदिर पूरी तरह से सद्गुरू के ईशा फाउंडेशन से इंस्पायर है राजेश ने बताया कि मंदिर में दिया जलाने पर जो काला पड़ता है वो इससे फैसिनेट रहे है उन्होंने मंदिर में एक अद्बुत चीज रखी है वो 2014 में कैलाश मान सरवर गए थे वहां से राजेश रास्ते में एक दिफ्य पत्थर उठा कर लाई थे साथ ही इस पत्थर की चमतकारिक कहानी बताते हुए एक्टर ने कहा कि उन्हें यकीन नहीं हुआ इस पत्थर ने धीरे-धीरे गणपती का आकार ले लिया साथ ही राजेश कुमार ने आइक शो सारभाई वरसीस सारभाई में काम किया है इसमें उन्होंने रोशेश का रोल प्ले किया था वर्क फ्रेंड पर राजिश को खालिया रिलीज मूवी बिन्नी एन फैमिली 5 में देखा गया था इससे पहले वो सीरीज ये मेरी फैमिली में दिखाई दिये थे एक वक्त था जब राजिश के पास काम नहीं था वो गाउं में खेती करने लगे थे बिस्निस में नुकसान होने पर उन्होंने एक्टिंग में कमबेक किया इस तो आप डेट्स के लिए चाहिए को सब्सक्राइब कर दें बला आइकन को भी ज़रूर दबा दें ताकि नहीं तो आपसे कोई में हैपोन जानकारी चूट पाए और साथे साथ हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुँचे कोई शिकायत रसेलिशन दे रहा हो तो नीचे कमें सेक्षिन की जरीए जरूर दे